Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, राइनोप्लास्ट टॉक सीरीज़ में आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट द Pediatric Rhinoplasty, बच्चों में राइनोप्लास्टी, क्या उम्र है, क्या Pediatric Rhinoplasty होती है। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक ऐसे उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी आपको समय-समय पे मिलती रहे, नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, यह एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है कि क्या है एज जिसमें हम राइनोप्लास्टी करा सकते हैं, क्या Pediatric Rhinoplasty है। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं Pediatric Rhinoplasty, अ, दोस्तों जो नोज़, जैसे आपको पता है राइनोप्लास्टी में reshape and resize of the nose according to the rest of the facial features, यानी राइनोप्लास्टी में हमारे नोज़ को जो है, हमारे जो बाकी जो फेस के जो, अ, अ, स्ट्रक्चर है उसके हिसाब से उसको क्या है सेट किया जाता है। दोस्तों, Pediatric Rhinoplasty में अगर किसी बच्चे को जो नोज़ की जो विकृति है, जिसको उसको डिफॉर्मिटी है, उस डिफॉर्मिटी के कारण अगर जो है उसकी जो है नोज़ के अंदर blockage and nasal blockage, breathing में प्रॉब्लम एंड उसको जो है लुक में, दोनों में प्रॉब्लम है। आ, दोस्तों, यूजुअली अगर जो नोज़ की जो विकृति है उस विकृति के कारण अगर आपको जो है वो कॉस्मेटिकली प्रॉब्लम है, फंक्शनली इतना प्रॉब्लम नहीं है, जब तो उस जो, अ, डिफॉर्मिटी है उसकी जो सर्जरी है वो हम लेटर ऑन कर सकते हैं। यानी अमूमन जो है अगर मेल पेशेंट है, कोई बॉयज़ है, तो हम जो है उसकी, अ, 16-17 साल पे भी देख सकते हैं और फीमेल है तो उसका करीब हम जो है 14-15 साल पे करना चाहिए। बट अगर उस विकृति के कारण उसको माउथ ब्रीदिंग होता है, नेजल ब्लॉकेज रहता है, उसको रात को स्नोरिंग होता है, उसको सांस नहीं आता है, सो दोस्तों उस सर्जरी को हम जो है 10 साल या 11 साल पे भी कर सकते हैं, जिसको हम Pediatric Rhinoplasty बोलते हैं। दोस्तों, Pediatric Rhinoplasty जो है यूजुअली पहले क्या है कि इसको अवॉइड किया जाता है कि बेसिकली पेशेंट का जो है 17-18 साल पे इसकी सर्जरी की जाए, बट Pediatric Rhinoplasty के माध्यम से नोज़ को ब्लॉकेज फ्री और जो है उसकी जो विकृति है, जो कॉस्मेटिकली जो प्रॉब्लम है उसको ठीक किया जा सकता है, जिससे आने वाले जो दुष्परिणाम होते हैं, क्योंकि 16-17 साल के ऊपर तो क्या है कि जो नोज़ के अंदर क्रोनिक, अ, जो ब्लॉकेज है उस ब्लॉकेज के कारण बहुत सारे दुष्परिणाम का सामना करना पड़ता है, जैसे उसका आवाज़ का चेंजेज होना है, कंटिन्यू नोज़ ब्लॉकेज के कारण उसको साइनस की प्रॉब्लम हो जाना है, ईयर में प्रॉब्लम हो जाना है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है, जब पीडियाट्रिक एज के अंदर जब उसका सही समय पे उसकी विकृति जो है उसकी कॉस्मेटिक और फंक्शनल ठीक हो जाती है तो बे-, पेशेंट का जो है, बच्चे का जो है साइकोलॉजिकल जो है वो मानसिक रूप से भी वो जो है वो स्ट्रोंग होता है, और वो जो हमारा जो उसकी बॉडी पे जो चेंजेज हुए हैं उनको जो है लेटर ऑन एक्सेप्ट भी कर लेता है जैसे जैसे बाद में डेवलपमेंट होता है।
So friends, I hope this information regarding pediatric rhinoplasty is uh, useful for you and you can share this information to your family and friends just to create awareness about the pediatric rhinoplasty, किस एज पे जो है बच्चों में जो है राइनोप्लास्टी कर सकते हैं। Thank you.